So welcome back to my channel और आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ bigg boss OTT season 2 के बारे में। वैसे तो 24 घंटे के फीड में जो है बहुत पहले दिखा दिया जा रहा है, फ्री वाईफाई है, जा जा करके कनेक्ट हो जा। भाई ये चीज जो है अपने fukra insaan ने कहा है और जब ये हमने 24 आवर्स के फीड में देखा था ना, तो उस वक्त में ऐसा लग रहा था कि भाई बहुत बड़ी गलती की है, ये चीज नहीं बोलना चाहिए था। ये भाई साहब जो है अपने देश में एक मेहमान के तौर पर आए हैं, एक फॉरनर बंदा है, उसको ऐसे कैसे बोल सकता है? वो ओपन माइंडेड है भाई, वो सबके साथ में जाके घुल मिल के रहता है, तो उसमें प्रॉब्लम क्या है? और उसको तुम ऐसे फ्री वाईफाई यूं समझ लो एक तरह का चीप वर्ड है ना कि फ्री वाईफाई है, जाओ जा करके कनेक्ट हो जाओ। तो भाई ये सुनने के बाद में काफी जोर का झटका लगा था, लेकिन जब फाइनल एपिसोड आया उसके अंदर में जो डिटेल दिया गया उसको देखने के बाद में भाई गुस्सा जो है fukra insaan पे नहीं, jad hadid पे होना चाहिए। क्यों? देखो मुझे नहीं पता आप किस तरह से देख रहे हो और कितने डीपली देख रहे हो, लेकिन jad hadid सबसे पहले mahisha rani से दूर हुआ क्योंकि भाई वो उसकी टाइप की नहीं है और वो उस तरह की उस स्टैंडर्ड को शायद उसकी मैच नहीं कर पा रही है, इसलिए वो काफी शरीफ बन करके उससे कट लिया। उसके बाद से jiya जो अपनी वेड में जो हीरोइन थी उस मैडम के साथ में बहुत अच्छे से था एंड ऑनेस्टली बताऊं तो बंदी बहुत ही ज्यादा क्यूट लग रही है और जो ड्रेसिंग था ना बॉस स्कूल गर्ल वाला, भाई अमेजिंग लग रहा था। तो वो बंदा उसके साथ में खड़े होकर के उसको I like you, I love you बोले जा रहा था और उसके बाद से बंदी ने बोला कि अगर तुम्हारे इक्वेशन सबके साथ में ऐसे ही है तो मैं दूर हूँ, लेकिन अगर मुझे थोड़ा भी अगर स्पेशल फील हुआ तो देखते हैं, ऐसे करके वो निकल जाती है बहुत आराम से। उसको कहती भी है कि तुम्हारा ओपिनियन चेंज भी हो सकता है, टेक your time. उसके बाद से बिग बॉस ने डाला दो कंटेस्टेंट को जो कि भाई बाहर होल्ड पे थी, उसके बाद से डाला गया। यानी मैं बात कर रहा हूँ आकांक्षा और पलक। ये जैसे ही घर पे एंट्री मारती है उसके बाद से भाई अपना फॉरेनर बंदा द हदीदी और हबीबी जो भी कहना है कह लो, जैसे ही इन दोनों ने घर पे एंट्री मारा भाई अपना जो हदीदी है ना वो बहुत बड़ा हबीबी बन के सामने आता है। मतलब उसके सारे लगेज को जो है हेल्प करता है इधर से उधर ले जाने में। उसके बाद से भाई सामने से फ्रूट एंड वाटर ला करके देता है कि ले लो ले लो, मेरा मतलब एक तरह से होस्ट हूं मैं तुम्हारा, इस तरह से चल रहा था भाई साहब। उसके बाद से भाई साहब किचन में जाकर के फेंक भी बोल करके जो है उससे I love you बुलवाते हैं। उसके बाद से I think मैं वर्ड भूल गया हूँ, शिज़ैक करके कुछ बोलता है जिसका मतलब होता है I miss you. बंदी जैसे ही कहती है पिक बैक, बंदा कहता है आई लव you to. भाई साहब ये भवरा बनना नहीं हुआ तो क्या हुआ? fukra insaan ने देखा जाए तो इज्जत रखने के लिए फिर भी जो है ना तुम्हें वाईफाई का नाम दिया है, फ्री वाईफाई, वरना ना इसको भवरापंती ही कहते हैं जो तुम कर रहे हो। तो भाई मुझे रिग्रेट नहीं है कि fukra insaan ने क्या कहा, उसने जो कहा ना उसकी डिग्निटी को मेंटेन करते हुए कहा कि भाई ये चीज ठीक ही है। और बंदा ऑन कैमरा बोला भी कि भवरा भवरा जो तुम खेल रहे हो वो सही है, मैंने फ्री वाईफाई कह दिया तो प्रॉब्लम हो गया। हाँ तो भाई साहब गेम खेलना शुरू कर चुके हैं, मतलब गेम जिस तरह से होता है बिल्कुल वैसे शुरू हो चुका है। तो आप बताओ आप किसके साइड में हो इस मामले को लेकर के, jad hadid की साइड में हो या फिर abhishek malhan के साइड में हो? comment करके जरूर बताना।